नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल acharyajagendramishra में। गुरुवारी बड़ी पूर्णिमा, चुपचाप यहाँ रख दें एक चुटकी हल्दी, मिलेगी सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति, रातों रात चमक उठेगी किस्मत। जी हाँ दोस्तों, इस बार की जो poushpurnima यानी बन रही है वह बहुत ही दुर्लभ शुभ संयोग के साथ बन रही है, क्योंकि इस दिन छोटे-छोटे प्रयोग करके अपने भाग्य को आप बदल सकते हैं। शास्त्रों में poushpurnima का विशेष महत्व बताया गया है, क्योंकि पौष मास की जो शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को poushpurnima कहते हैं और इस दिन यह उत्सव 28 जनवरी 2021 गुरुवार के दिन है, इसलिए इसे गुरुवारी पूर्णिमा भी कहते हैं। अब पौष मास समाप्त हो रहा है और माघ मास आरंभ हो जाएगा। अब इस दिन पूर्णिमासी के दिन जप तप दान स्नान का विशेष महत्व है। इस बार poushpurnima में दिन गुरुवार और पुष्य नक्षत्र नामक महाशुभ संयोग बन रहा है और सर्वार्थ सिद्ध योग भी बन रहा है। इससे सोने पे सुहागा हो गया। इससे इस दिन का महत्व और भी बढ़ जाता है। वैसे भी पौष मास की पूर्णिमा होने के कारण इसे पूषी पूर्णिमा या शाकंभरी पूर्णिमा भी कहते हैं। अगर पूरे महीने दान ना भी किया तो सिर्फ इस दिन poushpurnima के दिन दान कर दें तो माना जाता है कि स्वर्ग में स्थान मिलता है। वैसे ग्रह नक्षत्रों की ऐसी स्थिति बन रही है, ऐसे शुभ संयोग बन रहे हैं कि चंद्र आदि ग्रह प्राणदायिनी अमृतमयी किरणों का संचरण कर जल में स्थानदायी ऊर्जा समाहित करते हैं और इस दिन का स्नान करने से निरोगी काया, अच्छा स्वास्थ्य, पुण्य फल की प्राप्ति होती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है। अब आपको इस पूर्णिमा के दिन एक छोटा सा प्रयोग, हल्दी का प्रयोग करना है। यह हल्दी का प्रयोग बहुत ही छोटा प्रयोग रहेगा, लेकिन बहुत ही चमत्कारिक रहेगा। रातों रात चमक उठेगी किस्मत अगर आप इसको करते हैं तो। चूंकि हल्दी गुरुवार से बहुत संबंध रखती है, गुरुवार गुरु ग्रह का दिन होता है, भगवान विष्णु जी का भी दिन है, लेकिन इस दिन गुरु, चूंकि गुरु को पीली वस्तु बहुत प्रिय है और गुरुवार के दिन हम पीली चीज़ों का सेवन करें या पीले चीज़ों का दान करें तो बहुत महत्व होता है। वो भी यानी पूर्णिमा के दिन अगर हम गुरुवार के दिन हल्दी वगैरह का दान करें तो बहुत पुण्य मिलता है। और इसीलिए इस दिन व्रत भी किया जाता है पूर्णिमा के दिन। चूंकि गुरुवार के दिन दो चीज़ें हो गई, एक तो गुरुवार के दिन भगवान विष्णु जी का दिन और दूसरी गुरु ग्रह का दिन, और ये पूर्णिमा यानी पूर्णिमा तिथि भी भगवान विष्णु जी का दिन है। पौष मास की भगवान सूर्य नारायण को समर्पित है। ये जो पौष मास की पूर्णिमा होती है ये सूर्य नारायण को भी समर्पित होता है। और पवित्र नदियों में स्नान करने का विधान है। अगर आप गंगा जैसे पवित्र महानदियों में स्नान करते हैं तो कहते हैं बहुत बड़ा पुण्य का लाभ मिलता है। आप जब गंगा स्नान करने जाएं तो जब आप जल ले देते हैं सूर्य भगवान को तो जल में थोड़ी सी हल्दी ध्यान रखिए, थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी डाल के जल दें सूर्यदेव को गंगा जी में, तो आपको जीवन में कभी गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता। जीवन में धन धान हमेशा आपके घर में बना रहता है और जीवन में माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपके घर में सदैव बना रहता है। अब माता लक्ष्मी जी की आपको सदैव अगर कृपा चाहिए और भगवान विष्णु जी का, चूंकि पूर्णिमा भगवान विष्णु जी का दिन होता है, माता लक्ष्मी जी इस दिन बहुत प्रसन्न होती हैं अगर आप कोई भी उपाय करते हैं। खासकर ये एक चुटकी हल्दी आपको छप्पड़ फाड़ सफलताएं देगा। इस दिन बहुत सारे वैसे उपाय किए जाते हैं। पूर्णिमा के दिन हम भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के साथ में पूजा आराधना करते हैं और पुष्य योग और सर्वार्थ सिद्ध योग होने के कारण इस दिन और खास बन जाता है। पूर्णिमा के दिन हल्दी का दान करने का विधान बहुत ही लाभकारी होता है। अगर आपको धन चाहिए या आपको जीवन में कामयाबी चाहिए, नौकरी में तरक्की चाहिए, बिजनेस व्यापार में कामयाबी चाहिए, तो आपको हल्दी का दान आज के दिन जरूर करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन वैसे तो आप भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी को दीपक जलाएं, दीपक जला के उनके विधि विधान से पूजा करें और अपने यानी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए आपको एक पीले कपड़े में हल्दी की गांठ बांध के और भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी के सामने समर्पित कर दें। इससे जीवन में कभी भी आपको गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता, जीवन में धन धान की वृद्धि होती है। गुरुवार के दिन आप जब स्नान करें तो स्नान करने में जिस यानी आप बर्तन बाल्टी में नहाते हैं तो आप उसमें एक चुटकी हल्दी डाल के जरूर स्नान करें। लेकिन जब ये हल्दी डालें तो चुपचाप डाल दें, किसी से बोले ना और किसी को दिखाए ना। यकीन मानिए रातों रात चमक उठेगी किस्मत। माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके घर में सदैव बनी रहेगी और आपको कभी भी धन की कमी नहीं होगी। सूर्यदेव को जब आप अपने घर पे भी अगर जल देते हैं, चूंकि पूर्णिमा के दिन सूर्यदेव को एक लोटा जल जरूर देना चाहिए, तो आपको एक चुटकी हल्दी डाल के ही देना चाहिए। इससे निरोग होते हैं आप। सूर्यदेव चूंकि यानी स्वास्थ्य के कारक हैं, तो आप निरोग रहेंगे, जीवन में धन की कमी आएगी, मान सम्मान बढ़ेगा, नौकरी में अच्छे पद की प्राप्ति होगी और अगर नौकरी नहीं लग रही तो जल्द नौकरी लगेगी। अब आपको इस दिन हल्दी का चंदन भगवान विष्णु यानी भगवान श्री कृष्ण के और माता लक्ष्मी जी के माथे, माता लक्ष्मी जी के माथे पे सिंदूर का लगाएं और भगवान विष्णु जी के माथे पे या चरणों पर आप हल्दी जरूर रख दें और फिर उसे आप अपने माथे पे लगाएं, कंठ पे लगाएं। इससे आपके घर में धन दान की बरकत होगी, जीवन में धन की कमी कभी नहीं होगी। हल्दी एक बहुत ही यानी बहुत विशेष उपाय है, एक खासकर चूंकि आज हमारा टॉपिक है यानी एक चुटकी हल्दी चुपचाप यहाँ रख दें।
अब आपको पूर्णिमा, चूँकि पूर्णिमा बहुत खास दिन है, इस दिन पूर्णिमा के दिन तमाम तरह के उत्सव मनाए जाते हैं, चंद्रदेव को अर्घ देते हैं। चूँकि चंद्र यानी पूर्णिमा चंद्र से रिलेटेड है ही है, और पूर्णिमा का चाँद देखने से, उसकी किरणें लेने से हमारे जितने भी शरीर में नकारात्मक ऊर्जाएँ होती है वो बाहर चली जाती है और सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। तो पूर्णिमा के दिन चंद्रमा को अर्घ देना चाहिए मीठे जल से, यानी मिश्री डाल के एक लोटा जल जरूर अर्घ दें। और हो सके तो कहते हैं कि अगर पूर्णिमा के दिन खीर बनाया जाए और इसे आप खुली जगह पर रख दें और पूरी रात किरणें, चंद्रमा की किरणें से पड़े और अगले दिन आप इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें तो कहते हैं कि निरोगी होते हैं, मन चाही यानी सफलताएँ मिलती है, जिसको संतान न उसको संतान की प्राप्ति होती है, अनेक प्रकार के लाभ होते हैं। तो इस गुरु पूर्णिमा के दिन बहुत ही शुभ संयोग बनने के कारण आप जरूर छोटे-छोटे उपाय जरूर करें। लेकिन आज हमारा आज का जो टॉपिक है वह है एक चुटकी हल्दी। तो आपको नहाते समय भी एक चुटकी हल्दी का प्रयोग करना है, बाल्टी में डाल के नहा लें। सूर्यदेव को भी एक चुटकी डाल के यानी अर्घ देना है। अब एक चुटकी चुपचाप यहाँ रख दें ताकि आपके जीवन की समस्त समस्याएँ यानी जितने भी कष्ट हैं सब दूर हों। अगर आपको नज़र दोष या किसी प्रकार के यानी शत्रु दोष से परेशानी है, नज़र दोष लग रहा है, बहुत सारे लड़कों को लग जाता है, आपके बच्चों को घर में, तो आपको डेली उनके माथे पर हल्दी का टीका जरूर लगाना चाहिए। लेकिन अगर आप पूर्णिमा के दिन एक चुटकी हल्दी खुले आसमान पर रख दें, ध्यान ध्यान रखिए, बड़े बहुत अच्छा प्रयोग है, इस प्रयोग को जरूर करिएगा, बहुत लाभ होगा। आप खुली जगह पर, चाहे आप आँगन पर या अपने छत के ऊपर आसमान पर, आप एक चुटकी हल्दी आप जब चाँद निकल आए तो आप बाहर रख दीजिए और आप यानी उसको पूरी रात चंद्रमा की किरणें पड़ने दे उसमें, और अगले सुबह उसको यानी आप हमेशा बच्चों के माथे पे धारण करें, आप अपने भी माथे पे धारण करें, बड़े बुजुर्ग भी कर सकते हैं जिनको नज़र दोष वगैरह लगता है, यकीन मानिए कभी नज़र नहीं लगेगी। अब एक चुटकी हल्दी आपको आपको पूर्णिमा के दिन अपने मुख्य दरवाजे के, जो मुख्य द्वार होता है, मुख्य द्वार के दाहिनी तरफ रख देना है, चुपचाप रख दें। और फिर देखिए चमत्कारिक लाभ कैसे होता है। माता लक्ष्मी क्योंकि पूर्णिमा के दिन पूरे पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं, तो जिसके द्वार पर, दरवाजे पर एक चुटकी हल्दी देखती हैं माता, उस घर में प्रवेश कर जाती हैं और फिर आपके भाग्य चमक जाते हैं। जब माता लक्ष्मी अगर आ गई तो भाग्य ही चमक जाते हैं। अगर आप रोडपति भी हैं तो करोड़पति बनने में देर नहीं लगती, रातों रात आपकी किस्मत चमक जाती है। एक चुटकी हल्दी आप अपने जहाँ पूजा स्थान है माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की, तो उनको एक चुटकी हल्दी चुपचाप समर्पित कर दें उनके चरणों पे। फिर देखें कैसे लाभ होता है। ये एक चुटकी हल्दी जीवन में तमाम धन धान से संपूर्ण करने वाली है, गरीबी को मिटाने वाली है, सुख समृद्धि सभी कष्टों और कर्जों से मुक्ति दिलाने वाली है। अगर आपको कर्ज बहुत परेशान है, आप कर्जों से बहुत ही ज़्यादा परेशान है, कर्ज आए दिन आपको परेशान करता है, यानी जिनको दे रखा है या लोन आपको नहीं मिलता, तो आप क्या करेंगे? एक चुटकी हल्दी पीले कपड़े पे बांध के और आप अपनी सारी मनोकामनाएं बोल के अपने दाहिने हाथ में लें और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के जो फोटो है या मूर्ति है उनके पीछे साइड में रख दें। यकीन मानिए, और अगले सुबह उसको आप अपने अलमारी में जहां आप खजाना रखते हैं, कीमती सामान रखते हैं, वहां रख दें। यकीन मानिए धन की कमी कभी नहीं होगी, जीवन में धन धान की बरकत होती रहेगी और खूब बरकत करेंगे, जीवन में खूब धन आएगा, खूब संपदा आएगा, सभी कष्टों और मुक्ति से मिलेगी मुक्ति और हर प्रकार के लाभ होगा। और ये जो आप हल्दी, एक चुटकी हल्दी आप समर्पित किए हुए हैं भगवान विष्णु जी के चरणों पे, इसका आप डेली अपने माथे पे, कंठ पे धारण करें तो आप हमेशा कामयाब रहेंगे। इंटरव्यू देने जा रहे हैं, नौकरी ये शुरुआत करने जा रहे हैं या आप किसी नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत करने जा रहे हैं तो अच्छी खासी सफलता मिलेगी दोस्तों, बहुत ही लाभकारी रहेगा। तो ये जो 28 जनवरी 2021 का गुरुवार के दिन पूर्णिमा पड़ रही है पौष मास की, इसको इस दिन ये प्रयोग जरूर करिए। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय माँ लक्ष्मी।